My channel. इस वीडियो में बात करेंगे इंडिया और जिम्बाब्वे के बीच होने वाले 3rd odi match के बारे में। दो मैच खेला जा चुका है दोस्तों, जिसमें दोनों मैच को इंडिया ने जीत लिया है। अब तीसरे मैच की बात करते हैं दोस्तों। तीसरा मैच भी इसी हरारे स्पोर्ट्स क्लब में खेला जाएगा। तो पिच रिपोर्ट तो वही रहेगा दोस्तों। पिच रिपोर्ट है, बैलेंस पिच है और बैट्समैन और बॉलर दोनों को हेल्प मिलता है और स्पिनर और पेसर्स दोनों को ही यहाँ हेल्प मिलता है। दोस्तों, जो पिछला दो मैच हुआ था उसके dream11 team में कौन-कौन से प्लेयर थे इसको पहले देख लेते हैं। ये पहले मैच का है दोस्तों। तो इसमें क्या, क्या हुआ था, शुभमन गिल और शिखर धवन ने नाबाद पारी खेल के मैच को जिता दिया था और जिम्बाब्वे का प्रदर्शन कुछ खास नहीं था। तो यहाँ पर क्या था दोस्तों, सेवन फोर का कॉम्बिनेशन था। आ, इंडिया के सात प्लेयर थे और जिम्बाब्वे के चार प्लेयर थे। और बॉलिंग सेक्शन में देखना, यहाँ पर तीन बॉलर हैं इंडिया के। ठीक है दोस्तों, अब देखते हैं दोस्तों जो सेकंड ओडीआई मैच हुआ था उसके बारे में। ये सेकंड ओडीआई मैच का dream11 team है। इसमें भी देखना दोस्तों, यहाँ पर जिम्बाब्वे के, के सिर्फ सा-, चार प्लेयर हैं और बाकी सात प्लेयर इंडिया के हैं। इसका मतलब ये है कि सेवन फोर का कॉम्बिनेशन आ रहा है हर लास्ट टू मैचेस की बात करें तो। बस प्लेयर है वो चेंज हो रहा है। इसका मतलब ये है कि अगर अच्छा टीम बनाना है तो सेवन फोर का कॉम्बिनेशन लेके चलना है और उसको रोटेट करके अलग-अलग टीम बनाते जाना है, जिससे हाँ, हमारा अच्छा रिजल्ट आएगा मैच में। तो देखते हैं दोस्तों आज का dream11 team. यहाँ पर दोस्तों मैंने कुछ टीम पहले से क्रिएट करके रखा है, तो उस टीम के बारे में बता देता हूँ। पहले, पहले टीम की बात करते हैं। पहले टीम में दोस्तों अगर मैंने सभी टीम में क्या किया है, सेवन फोर का कॉम्बिनेशन बना के रखा है और सात प्लेयर इंडिया का रखा है और चार प्लेयर जिम्बाब्वे का। तो पहला टीम ये है दोस्तों कि फर्स्ट बैटिंग करती है इंडिया या सेकंड बैटिंग भी करती है, तो इसके ओपनर्स हैं जो अच्छा परफॉर्म करते हैं, ये उस हिसाब से टीम बनाए हैं। ठीक है, और विकेट कीपर सेक्शन से लिया हूँ संजू सैमसन को, क्योंकि पिछले लास्ट दो मैच में इनका परफॉर्मेंस भी अच्छा रहा है और सेकंड ओडीआई मैच में ये जिम्बाब्वे के दोनों प्लेयर का भी परफॉर्मेंस अच्छा रहा है।
अब देखते हैं दोस्तों दूसरा दूसरा टीम टीम नंबर टू की बात करें दोस्तों, टीम नंबर टू इस प्रकार बना है कि अगर ओपनर में से एक फ्लॉप हो जाता है तो एक क्या करेंगे, एक वन डाउन प्लेयर को रखेंगे। यहाँ पर वन डाउन प्लेयर ये ये है। आप लोग क्या कर सकते हो, शिखर धवन की जगह शुभमन गिल को भी रख सकते हो। और विकेट कीपर सेक्शन में से मैं दो प्लेयर को लिया हूँ, एक जिम्बाब्वे का, एक इंडिया का। और बॉलिंग सेक्शन में देखते हैं, यहाँ पर इंडिया के मैं तीन बॉलर्स को लिया हूँ जो पेसर्स हैं, ठीक है। और ऑलराउंडर सेक्शन में ये तीनों रहेंगे, विलियम्स, एस रजा और दीपक हुड्डा। और ये प्लेयर आइकिया को लिया हूँ, ये थोड़ा डिफरेंशियल है क्योंकि दोस्तों हर मैच में जो चार प्लेयर हैं जिम्बाब्वे के वही प्लेयर नहीं आ रहे हैं, चेंजेस होके आ रहे हैं। तो हो सकता है इस बार ये अच्छा परफॉर्म कर जाए या हो सकता है कि ये परफॉर्म भी ना करे, तो उसको अलग अलग रोटेट करके चलते जाना है। अब देखते हैं दोस्तों team number three. Team number three में यह है दोस्तों कि इंडिया का जो टॉप ऑर्डर है, ओपनिंग जो बैट्समैन है वो मान लो कम रन बना के आउट हो जाते हैं, ये उस कंडीशन में है। तो उस कंडीशन में क्या होगा दोस्तों, जो मिडिल ऑर्डर के जो बैट्समैन हैं तो इन लोग परफॉर्म करेंगे, उस हिसाब से टीम बनाया है। और बॉलिंग सेक्शन में सेम है, तीन बॉलर इंडिया के रखा हूँ और ऑलराउंडर सेक्शन में मैं चार प्लेयर लेके गया हूँ, ठीक है दोस्तों। और कप्तान और वाइस कप्तान मैंने अक्षर पटेल और दीपक हुड्डा को बनाया है। अब इसके बाद देखते हैं दोस्तों अगला combination, team number four. Team number four में क्या है दोस्तों, ये टीम तो वही है, बस इसमें चेंजेस ये हुआ है कि मान लो मिडिल ऑर्डर का बैट्समैन है वो अच्छा परफॉर्म करता है, इसलिए मैंने क्या किया है, इसको कप्तान और इस के एल राहुल को वाइस कप्तान लेके गया हूँ। क्योंकि दोस्तों अभी तक जो दो मैच हुआ है उसमें से ईशान किशन और लोकेश राहुल का अभी तक परफॉर्मेंस नहीं आया है, तो हो सकता है अगले मैच में अच्छा परफॉर्म कर जाए, ठीक है। और बॉलिंग सेक्शन में ये तो सेम टीम है, ये वही रहेंगे। और इसमें एक नया प्लेयर ऐड हुआ है ये वाला, तो डिफरेंट डिफरेंट यूज़ करके अलग अलग कॉम्बिनेशन बना के गया हूँ। अब देखते हैं टीम नंबर फाइव।
टीम नंबर फाइव में क्या है दोस्तों, यहाँ पर शिखर धवन और शुभमन गिल रन तो बनाते हैं लेकिन उतना हाई स्कोर नहीं कर पाते। तो उसके बाद क्या होगा, मिडिल ऑर्डर के जो बल्लेबाज आएंगे उन लोग इन शिखर धवन और शुभमन गिल से थोड़ा ज़्यादा रन बना पाएंगे। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर ऑलराउंडर सेक्शन में मैं चेंजेस किया हूँ, पूरे प्लेयर्स हैं वो जिम्बाब्वे के रखा हूँ और एक विकेट कीपर सेक्शन से यहाँ से जिम्बाब्वे के प्लेयर को रखा हूँ और यहाँ पर अक्षर पटेल और दीपक हुड्डा दोनों को यहाँ नहीं रखा हूँ। और बॉलिंग सेक्शन से दोस्तों, बॉलिंग सेक्शन में वही है शार्दुल ठाकुर, प्रसिद्ध कृष्णा, मोहम्मद सिराज। अब देखते हैं दोस्तों team number six. Team number six में क्या है दोस्तों, आ, इसका ओपनर तो परफॉर्म करता है शिखर धवन और शुभमन गिल, और आर बॉल का भी परफॉर्मेंस लास्ट दो मैच में बहुत अच्छा रहा था। और ऑलराउंडर सेक्शन में ये जो पहले कुछ टीम बनाए हूँ उसमें जो थे ये वही हैं, लेकिन इसमें क्या चेंजेस किए हूँ, चेंजेस ये है कि एक बॉलर रखा हूँ मैं जिम्बाब्वे का और दो बॉलर है इंडिया का। तो यहाँ पर देखना दोस्तों, कुलदीप यादव है, पिछले लास्ट दो मैच है उसमें बिल्कुल भी मतलब अच्छा परफॉर्मेंस नहीं आया है। तो मैं इसमें क्या किया हूँ, कुलदीप यादव को वीसी किया हूँ और अक्षर पटेल को कैप्टन किया हूँ, क्योंकि दोस्तों हो सकता है इस मैच में हो आ, हो सकता है कि कुलदीप यादव विकेट लेके अच्छा विकेट लेके जा सकते हैं, उस हिसाब से ये टीम बनाया हूँ। तो इस प्रकार दोस्तों ये सात सिक्स कॉम्बिनेशन है, छः अलग अलग टीम है। आप अपने हिसाब से सी वी सी को चेंज भी कर सकते हैं। तो ये कुछ छः टीम है दोस्तों। अगर इसी प्रकार आप लोग रोटेट करके सेवन फोर का कॉम्बिनेशन बनाओगे तो हो सकता है आप लोग जी एल विन कर जाओ। तो दोस्तों वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए। और फाइनल टीम दोस्तों टेलीग्राम में मिलेगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहाँ से जाके आप लोग ज्वाइन हो सकते हैं। Thank you.